असलाम अलेकम फ्रेंद्स मैं हूँ आपका टाक्स तोस्ट एक्स होस्ट एंथनी विलियम्स और आप देख रहे हैं SECP Security Exchange Commission of Pakistan के Regulatory Sandbox Guidelines पर जो हमारी सीरीज चल भी है जहां हम आपको guide कर रहे हैं कि आपने second cohort जो 15 April 2021 को start हुए आपने apply कैसे करना है खास तोर पर अगर आप fintech crypto AI based startups हैं तो यह specially regulatory sandbox जो है और यह मुश्किल लवज नहीं है basically उन्होंने एक मौका दिया है कि वो आपके software को आपकी solutions को आपकी services को या आपके products को operate होते वे देखेंगे और जो customer और बाकी जो stakeholders है उनका और आपका जो relation है वो देखेंगे आपका business model देखेंगे तो आज हम बात करेंगे जिसमें previous parts में जो cohort one था batch one जो start वा था पिछले साल उसका experience मैंने share किया इस साल जो है क्या करते हैं encouragement हो रही है crypto वालों को और और लों को तो उसकी हवाले से बात करें तो introduction में हमने देखा कि basically इनका जो मकसद है वो unique products और यह जो new technology है उनके new products को encourage करना है और potential participants को चाहे वो registered है as a company LLP या वो unregistered startup है या international है उन सब को मौका देना जो permission है वो इस तरह शुरू होगी के announcement होगी जैसे हो चुकी है कि जी application समिट करें और आपको email पर भेजनी होगी Sandbox पर 5000 उसका जो है चलान है जो से सीपी की website पर आपने जनरेट करना है तो पंद्रह April से जो है कहा जा रहा है कि जी आप application समिट कर लें तो 14 मई जो है उसकी last date है और ये form 1 और कुछ legal documents की बात हमने last time की थी आज हम बात करेंगे एक बहुत important section की कि आपने outline देनी है अपने business model की कि आप कौन सा product या solution या service दे रहें और उसके अंगर minimum आपने definition और explanation of proposed innovation और ये ABC से लेके age तक है और फिर कुछ exit से related आपके product के end होने से related भी कुछ चीज़ें तो ये explain करते हैं कि आज आज आपको एक idea हो जाएगा कि how to write the proposal जो ये मांग रहें अब आप दो different background से हो सकते आ रहे हो या आप academic यानि university graduate हो research based background से आ रहे हो तो ये जो proposal वगएरा मांग रहे हैं methodology का पूछ रहे हैं product के risk का पूछ रहे हैं वगएरा वगएरा strategy और consumer को benefit पूछ है वो already शायद आपने ये सारा process कर लिया हो लिख लिया हो service कर लिया हो बीटा testing कर ली हो तो आप चुके अगर academic research background से आ रहे हैं तो फिर तो ये आप सारा कुछ easily लिख लेंगे अगर आप एक practical background से hands-on background से आ रहे हैं यानि कि आपने एक IT professional थे या आप किसी और field से थे और आपने फिर technology company स्टार्ट की है खास तोर पर fintech में, crypto में, AI में, internet of things में, IOT में, तो तब आप शायद research documentation के इतने शोकीन ना हो तब भी जो है न मैं आपको एक basic idea ये दे रहा हूं कि ये जो headings दी में आप इनको copy कर सकते हैं एक तो शुरू में आप अपनी team वगएरा के बारे में documents और पैसे वगएरा और जो आपके main sponsors हैं इनके resume वगएरा डालने के बाद अपने document में, क्योंकि document तो आपने submit करना है और वो एक report की सुरत में हो, चाहिए word या जो है कि काते हैं उस पे उसमें template बना हो, उस template के मताबिक आप जो है वो template ready meant ले सकते हैं उसमें जब आप business model पर आएंगे, तो मैं आपके साथ कुछ example share करता हूँ, product के लिए आज हम बात करेंगे crypto assets की, अगर आप crypto assets mine कर रहे हैं crypto assets की sale कर रहे हैं, तो crypto assets आपके products हो गए, जो आप this sandbox के अंदर उसका सारा crypto assets के हवाले से proposal बना रहे हैं यह solutions में हम person to person lending के mobile app की बात कर रहे हैं, जहां एक शक्स जिसके पास कुछ पैसे ज्यादा है, वो secure तरीके से, दूसरे शक्स को पैसे दे सकता है profit पर, और service के case में हम एक AI based, artificial intelligence based stock market trading, जो है service अगर आप launch करें, ठीक है, यह जो सारे products हैं, यहाँ जो form one हमने last video में बात की थी, उसकी application category में आप बड़ा clearly लिखेंगे, जैसे alternative financial intermediately platform में आता है person to person lending, ठीक है, इसी तरह digital assets में आता है crypto assets, उसके अलावा financial and robotic advisory में आप कह सकते हैं कि AI based stock market trading services आपकी आएंगे, तो इस में से किसी category में तो obviously आप fall करेंगा और आपको अपकी category के बारे में काफी अच्छा पता भ intelligence भी है, यहाँ पर crowd funding भी है और कुछ insurance भी है, alternative risk transfer mechanism भी है, जैसे forward contracts होते हैं या swaps होते हैं वगरा, तो इन में से कोई भी category जब आपने शुरू में ही लिख ली होगी, तो फिर उस category के बारे में, उस category में जो आपका product होगा, उस के बारे में, उस business model को आप इस तरह explain करेंगे कि सबसे पहले आप definitions देंगे, तो अगर आपका product जो है crypto asset है, तो मैं suggest करूँगा कि आपका must come crypto asset की अपनी तरफ से, या कोई standard definition जो आपको standard websites पर मिलती है, वहाँ से ले के definition दे और कोशिश करें कि जो आपका business model है, जो आपका product है और थोड़ा बहुत जो जिस area में आप काम कर रहे हैं, उनकी चन्ड definition ज़रूर आप दें, ताकि वो एक starting point होगा, आपको खुद भी पता चल देगा कि अच्छा है यार हमारे product का ये मतलब है, कि ये person to person landing का मतलब ये हुआ, कि इस में जो है, दो लोग जो जो कहीं registered नहीं है, वो easily आपस में पैसे share कर सकते हैं, ठीक है न आउटलाइन को जब SECP वाले screen करेंगे, screening का मतलब है, जब वो आपके application उठा के देखेंगे, और वो देखेंगे कि वो जो उपर वाले points है, तो उनके पास जो criteria है किसी भी application को approve करने का, उसके अंदर उनने broad guidelines में ये चीज़ें दीगे, genuineness of innovation, यानि कि अगर आप जो है, उ person to person lending है, तो आप proposed innovation में उसको explain करेंगे, कि जी हम crypto asset को mine करके लोगों को available करेंगे, हम AI based trading services हमारा stock market में लोग trade करेंगे, जो suggestion हमारा AI system उनको recommend करेगा, वैसे तो stock market में trade करने के लिए बहुत experience से होता है, लेकिन आप easy कर रहे हैं AI based trading strategies दे रहे हैं लोगों को, पाकिस्तान में, excuse me, तो वो जो proposed innovation आप दे रहे हैं और उसकी जो uniqueness है, उसको आपने इस चीज पर नापना है, कि आया वो idea local market के लिए new है, तो आप कह सकते हैं कि crypto asset के case में और person to person lending के case में, ये ideas बिलकुल नए हैं, हो सकता है, ऐसे startups भी हो और कुछ companies भी काम करें, लेकिन आपने point of view से देखना है, कि generally, जैसे Uber करीम है, अब ये idea बहुत ज्यादा, market में नया participant आया, P, B for you cars, तो अब वो भी copy करें, तो आप ये नहीं कह सकते हैं, कि ये new idea है, local market में, और ये new idea से मुराद ये है, local market से मुराद, और AI stock market trading services के case में, आप कह सकते हैं, कि आपका जो AI based trading system है, वो जिस तरीके से data लेता है, और strategies बनाता है, वो हो सकता है, बहुत सरी brokerage और commission stock market firms पाकिस्तान में हो, जो international firms हो, वो already AI की help ले रहे हो, लेकिन आप चूँके market में इस चीज़ को, और वो proprietary software हो, और आपका जो idea वो general public के लिए इस्तमाल हो, तो इस तरह करके आप कह सकते हैं, कि existing idea जरूर है, लेक AI के proprietary software हो, एक open source software हो, और उसके तुरू लोग जो है ना trading सीके stock market में और कुछ पैसे कमाने की कोशिश करें, तो इस तरह आप देख रहे हैं, कि जो एक तरफ तो आप लिख रहे हैं, अपने business model का product के हवाले से solution के हवाले से, कि उसकी definition क्या है, उसके proposed innovation क्या है, साथ-साथ रख रहे हैं, कि SACP वाले उसको कैसे जज़ करें, अच्छा, आप जब जब आप definition लिखेंगे, दो तीन definitions आप लिख दे, जब आप proposed innovation लिखेंगे, तो proposed innovation के बारे में जब आप लिखेंगे, तो आप हो सकता है कि उसके process का diagram शो कर दे उनको, उसकी basic एक outline मना दे कि यह होता ह यह basic lending में, person to person lending में, यह सारी चीज़े होती हैं, तो basically आप उनको एक outline, एक blueprint दे रहे हैं कि इस तरह आपका product, solution या service का आप करते हैं, ठीक है, और हम तीन examples हैं, जिसको लेके चल रहे हैं, और आपने वो uniqueness वाला innovation वाली चीज़ेंगे, अगले point पर जाते हैं, आप इस सारी heading को copy कर सकते हैं, उस proposal में, उस document में, यह आपकी heading हो जाएगी, और next heading क्या है, कि potential benefits बताएं, इस product, solution, service का, अपने consumers को, और financial markets को, basically consumers और अच्छा है, इन्होंने यहां financial markets लिखा है, कि basically तो financial products ज्यादा तर हैं, यह तीनों आप देखें, crypto asset है, percent to percent, यह financial transactions है, ज्यादा तर, ठीक है इसमें आपने consumers को भी identify करना है, यानि आपने consumers की भी type हो सकती है, technology professionals हो, general public हो, educational institutions हो, इसके अलावा और stakeholders भी होते हैं, इसमें government तो होती होती है, investors होते हैं, financial markets हो सकती है, यानि stock market, अब यह जो stock market वाला product है, AI based stock market trading scheme, services जो है, यह जो existing महां बहुत सरे लोग हैं, जो 40 years गुजर और वो trades लगा रहे हैं, stock market में, उनका बड़ा experience बन गया, तो आप एक AI based ला रहे हैं, तो जारी बात है, कि उसको, उनको भी शायद इस से benefit हो, और यह benefit हो, कि उनके पास जो interns आते हैं, और जो लोग आते हैं, उनको शायद वो आप सिखा न सकें, वो trades, तो वो AI system को यूज कर market broker है, वो जो है, फिर उनकी polishing करें, जैसे हर, हर industry में होता है, कि आप initial चीजें basic level पे सीखते हैं, किसी शक्त से, यह system से, और फिर आपकी polishing होती है, तो इस तरीके से आप identify करें, उन सारे लोगों को और उन सारे लोगों को जो direct benefit जाना है, और यहाँ पर अगर आप देखें, एक benefit जो है, वो तो आपने financial inclusion mention करना है, और यह financial inclusion की definition यहाँ दी विया, दूसरा जो आपने consumer, जो जो भी consumer आप identify करेंगे, जैसे educational institutions को identify करेंगे, या students को identify करेंगे, और याद रखें, कि आपने एक, जो है, चुगे यह testing होनी है, आपके product की, और यहाँ पर जो आप consumer segment mention करेंग या undergraduate student, तो फिर आपको, obviously, proposal के तहर, SECP allow भी उनी करेंगे, अगर आप अपना AI वाला trading system चाहते हैं, कि stock brokers उसको use करें, तो फिर stock brokers जो यह risk लेना चाहेंगे, उनको SECP आपको allow करेंगे, कि उनको दें, और चुके, आपके product के उपर, security exchange commission of Pakistan का एक तरह से stamp लगी होगी, कि एक त हम समझते हैं, कि आप इस product को use करें, आपको कम से कम नुकसान होगा, तो आपने जो direct product, direct benefit है, और indirect benefit है consumer को वो बताना है, और risk भी बताने है, उस consumer को, यानि जो नुकसान हो सकता है, यानि जब आप यहाँ पर simply business model में, ये B part में potential benefits बता रहे हैं, तो consumer की list तो आपने पहले बन आली होगी, कि government हो गया, stock brokers हो गया, या person to person lending के अंदर, आप पहले start कर सकते हैं, ऐसे लोगों से, जो कमेटियां वगरे डालते हैं, जिस तरह हमारे एक tradition है, लोग pooling करते हैं, तो आप उनको confidence में लेते हुए, SECP के इस sandbox से अंदर रहते हुए, आप उनको अपना product करें, ताक नहीं कैसा हो, तो आप जो है, उन consumer के list बनाने के बाद, उनको जो benefits है, वो बताएं, और उस benefit पे एक main benefit तो financial inclusion होना चाहिए, और financial inclusion का सरव यह मतलम नहीं, कि वो जो है, technology उसकने लगे हो सकता है, आप mobile app नहीं भी बनाते हैं, तो फिर भी आप कोई technology, आजकल fridges में भी technology है, books के अंदर भी microchips लग सकती हैं, तो वो technology जो है, आप किसी तरीके से भी consumer को पंचा सकते हैं, लेकर अगर आप mobile यूज करेंगे, तो पाकिस्तान में bank accounts तो, यानि जो financial inclusion है, banks जो है, अभी सिर्फ एक करोर लोगों के पास bank accounts है, जबके 10 करोर लोगों के पास इस वक्त पाकिस् financial inclusion ज्यादा से ज्यादा लोगों के कर सकते हैं, अगर आप mobile यूज करेंगे, तो एक suggestion है, कि जब आप अपने potential benefits लिक रहे हों, अपने crypto assets का, या अपने pure person to personal lending का, तो आप इस तरीके से financial inclusion एक benefit हो गया, वो तो आपने show करना है, कैसे financial inclusion हो रही है, कैसे पहले ये शक्स, जो है, jazz cash यूज नहीं करता था, आप कर रहा है, तो आप ये पैसे electronically भेज रहा है, पहले by hand भेजता था, तो इस तरीके से है, और आगे जो parts हैं और वो जो exit है, उसके हम बात करेंगे, आने वाले parts में, आप अपना ख्यार रखें और इस proposal को लेखें, thank you very much.